Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं paymanager के बारे में, और paymanager में एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में हम आज की वीडियो में देखने वाले हैं, सीखने वाले हैं। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। आज हम देखेंगे और सीखेंगे कि किस तरह से आप स्वयं अपने paymanager के लॉगिन के माध्यम से katotiyokirequest किस तरह से आप अपने डीडीओ को भेज सकते हैं। नए जो व्यवस्था स्टार्ट हुई है paymanager पर, उसके अकॉर्डिंग आपको कुछ डिडक्शंस की रिक्वेस्ट आपके डीडीओ को send करनी होगी, तभी जाकर के वो जो रिक्वेस्ट है, डिडक्शन की रिक्वेस्ट है, वो आपके सैलरी बिल में अपडेट ऑटोमेटिक हो जाएगी। तो कौन-कौन सी रिक्वेस्ट आपको आपके personal paymanager से send करनी है और किस तरह से send करनी है, वही सब कुछ आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो इसके लिए आपको paymanager पर आना होगा और यहाँ पर आपके स्वयं के आईडी और पासवर्ड की सहायता से आपको लॉगिन कर लेना है। तो ये आपका paymanager का होम पेज है। यहाँ पर आप आपका जो यूज़र नेम है, आपकी जो एम्प्लॉय आईडी होती है वो आपको यहाँ डाल देनी है। इसके बाद में आपका जो पासवर्ड है वो पासवर्ड आपको इस कॉलम में डाल देना है। इसके बाद में जो तीसरा कॉलम है आपका, उसमें आपको इंटर कैप्चा, आपका जो कैप्चा है ये, ये आपको यहाँ डाल देना है। और उसके बाद में नीचे की तरफ आपको ये जो ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें आपको एम्प्लॉय पर टिक कर देना है। ये जो एम्प्लॉय वाला है, अभी डीडीओ वाला ऑप्शन है, तो आपको ये एम्प्लॉय के लिए लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पर एम्प्लॉय पर क्लिक कर देना है। तो जैसे यहाँ पर आप एम्प्लॉय पर क्लिक कर देंगे, आप देख सकते हैं ये एम्प्लॉय पर टिक हो चुका है। और उसके बाद में आपको यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपको आपके मोबाइल नंबर शो होंगे। उस मोबाइल नंबर पर आपको एक आपका ओटीपी लेना होगा और ओटीपी लेने के बाद में जैसे आप वहाँ पर सबमिट करेंगे तो आपका paymanager का जो होम पेज है वो आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको होम पेज पर आपके लेफ्ट साइड में एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, एम्प्लॉय कॉर्नर। यहाँ पर आपको जाकर के थोड़ा सा प्रेस करके रखना है। जैसे आप प्रेस करके रखेंगे कुछ ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। यहाँ पर बिल्कुल लास्ट वाले ऑप्शन पर आपको चले जाना है, employee deductionrequest. तो इस ऑप्शन के माध्यम से आपको जो भी कटौतियाँ आपकी अपडेट करवानी है दिसंबर माह के सैलरी बिल में, वो रिक्वेस्ट आप यहाँ से जनरेट करेंगे और वो रिक्वेस्ट आपके डीडीओ के पास चली जाएगी। तो इस ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, चलिए हम लोग क्लिक करते हैं। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन आपको यहाँ दिखाई देगा और वो ऑप्शन आपको यहाँ पर सेलेक्ट डिडक्शन आपको यहाँ सेलेक्ट करना है।
और ये चार तरह के जो ऑप्शन है, आपने थंबनेल में भी इनको देखा होगा, ये चार तरह के जो डिडक्शन है वो आप आपके स्वयं के लॉगिन के माध्यम से आपके मंथली जो भी बिल है उसमें आप अपडेट करवा सकते हैं। जीपीएफ है, इनकम टैक्स है, एसआई प्रीमियम है आपका, और एसआई का जो लोन है, ये जो चार डिडक्शन की जो रिक्वेस्ट है वो आप जनरेट कर सकते हैं आपके पर्सनल आईडी और पासवर्ड की सहायता से paymanager पर लॉगिन होकर के। तो मान लीजिए अगर आपको इनकम टैक्स इस माह में दिसंबर के में अपडेट करवाना है तो यहाँ पर हम इनकम टैक्स का जो स्लैब है वो यहाँ पर हम ऑप्शन है वो सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद में सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे। डिडक्शन कोड है यहाँ पर और डिडक्शन अमाउंट यहाँ पर आपको फीड कर देना है और रीजन आपको डालना है। यहाँ पर एडिट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, बिल्कुल आपके जो राइट साइड में जैसे आप एडिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपके डिडक्शन अमाउंट, यहाँ पर आपको जो भी अमाउंट डिडक्शन करवाना है इनकम टैक्स में वो आपको यहाँ पर डाल देना है। मान लीजिए आपको दस हज़ार यहाँ पर कटौती करवानी है तो यहाँ दस हज़ार आपको डाल देना है। और इसके बाद में आपको जो रीजन है वो यहाँ पर रीजन आपको यहाँ डाल देना है। मान लीजिए हमारा जो अमाउंट है वो अपडेट हुआ है तो इसको इस तरह से हम डाल सकते हैं, अमाउंट अपडेटेड। और इस तरह से आपको यहाँ पर आपकी जो रिक्वेस्ट है वो यहाँ पर आपको जनरेट करनी है। यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक कर देना है। जैसे आप, आप सेव पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ देखेंगे कि रिक्वेस्ट जनरेटेड सक्सेसफुली, आपकी रिक्वेस्ट जनरेट हो चुकी है और ये जो रिक्वेस्ट है आपके डीडीओ के पास पहुँच चुकी है। यहाँ आप ओके करेंगे और ओके करने के बाद में आपको यहाँ देख सकते हैं आपकी जो रिक्वेस्ट जनरेट हुई है उसका जो रिक्वेस्ट आईडी है और जो पूरी डिटेल है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर आप चाहें कि पुनः इसको अपडेट करना है तो आप ये जो डिलीट का ऑप्शन है इस ऑप्शन से इसको रिक्वेस्ट को डिलीट भी यहाँ पर कर सकते हैं। और सेम प्रोसेस के माध्यम से बाकी की जो डिडक्शन है वो भी यहाँ पर आप यहाँ पर इस तरह से अपडेट कर सकते हैं और अपने डीडीओ को रिक्वेस्ट send कर सकते हैं। Thank you.